एक और प्रॉब्लम सॉल्विंग वीडियो आप सबके लिए। तो अभी मैं हूं पटना ब्रांच में और आज मैं निकल रहा हूं नोएडा के लिए। तो प्रॉब्लम क्या है, ठीक है, कि पैनल आपको मार्केट में सस्ते और महंगे मिलते हैं। तो जानना चाहेंगे क्यों सस्ता और महंगा होता है? तो मान लीजिए ये पैनल है, देखिए इसमें क्या है, ये पचपन इंच का टीवी है जिसमें मैं बिल्कुल क्लियर दिख रहा हूं कि आईफोन लिया हूं और रिकॉर्डिंग ऑन कर रहा हूं। तो जो सस्ते पैनल होते हैं उनमें डिस्प्ले एंटी ग्लेयर नहीं होता, स्पीकर क्वालिटी उतनी अच्छी नहीं होती और टच क्वालिटी नहीं होती। जब देखो हार्डवेयर में कॉम्प्रोमाइज करेंगे तो प्राइस भी कम हो जाएगा। अब वही मैं आपको बेंचमार्क का मैक्स प्रो दिखाता हूं। देखिए वही डायरेक्शन है, इसमें आप देखिए मैं धुंधला दिख रहा हूं, यानी ये 80% एंटी ग्लेयर है। तो जब आप ब्लैक बैकग्राउंड लेंगे कैमरे से, देखिए जैसे ये कैमरा लगा है, ठीक है, और बैकग्राउंड ले रहे हैं, ये ओबीएस का सीन है, तो इसमें आप देखिए एंटी ग्लेयर है तो कोई रिफ्लेक्शन नहीं आ रहा है, ठीक है। और यही कैमरा एक बार टीवी पे घुमाना, ठीक है, मान लो आपका पैनल है, ठीक है, जिसमें आपको एंटी ग्लेयर नहीं मिला है और आप अगर कैमरा यूज करते हैं तो आप देखो कि मॉनिटर में कैसे दिखेगा। यहां पे एकदम क्लियर दिख रहा है, आप देखो ये टीवी है, ठीक है, टीवी में एंटी ग्लेयर नहीं होता। अब यहां पे आप देखो तो बिल्कुल क्लियर दिख रहा है कि सामने कौन खड़ा है और सामने कौन नहीं खड़ा है। इससे क्या है, जब आप वीडियो बनाते हैं तो रिफ्लेक्शन बहुत आता है। तो जब भी आप Digital Board फाइनल करें, इन सब चीजों को बारीकी से ध्यान दें। प्रोडक्ट इसी से सस्ते और इसी से महंगे होते हैं। हर किसी का एक सेम प्रोडक्ट नहीं है। कभी-कभी आपको सेम सॉफ्टवेयर दिखा के कंपनी वाले बोलते हैं कि यही प्रोडक्ट मेरा भी है, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं। पटना ऑफिस आइए, इन्हीं सब चीजों के लिए एक्सपीरियंस सेंटर बनाया गया है। जैसे ये एलजी का है, देखिए, ठीक है, इसमें एंटी ग्लेयर 60% है। देखो एलजी का देखो एंटी ग्लेयर आप यहीं पे, और यहीं पे आप बेंचमार्क का देखो, आप फर्क दिखा आपको, राइट। ये है डिजिटल साइनेज जो आप एयरपोर्ट वगैरह पे देखते होंगे, ठीक है, ये वो है। यहां आप आएंगे तो आपको कैमरे का सेटअप पूरा मिलेगा, जैसे मैं यहां पे हूं, ठीक है, सामने एक फीडिंग दिखेगी जो भी आप कर रहे हैं। जैसे वहां पे जाओ एक बार, आप बोर्ड पे जाओ सचिन, ठीक है, यहां आप आइए, पहले एक्सपीरियंस करिए। देखिए बिल्कुल अच्छे से क्वालिटी यहां पे दिख रही है, राइट। और ये जो कैमरा है ना, ये कैमरा आपके हिसाब से मूव होता है। पहले मैं इसको थोड़ा बड़ा करता हूं, देखिए आप, ठीक है। यहां पे हम आएंगे, ये भी सेटिंग आप देख लीजिए, और प्रीव्यू में आगे बड़ा हो गया, ठीक है। मैं थोड़ा पीछे जाता हूं और कैमरे को दिखाता हूं, ठीक है। अब देखो, ये जैसे बच्चे आपकी बात मानते हैं ना, वैसे ये भी बात मानता है। कैसे? चलो बेटा, ए डाउन, ये देखो डाउन हो गया, अप, ये देखिए अप हो गया, लेफ्ट राइट, ठीक है, देख रहे हो। आपके हिसाब से कोई टेक्नीशियन नहीं चाहिए, मैं सारा काम अपने हाथ से कर रहा हूं। देखो अब मान लो आप स्टूडियो में आते हैं और कैमरा कुछ इस प्रकार से है, इस प्रकार से है, तो आप बिल्कुल परेशान हो जाते हो, ठीक है। अगर डीएसएलआर लगाया है आपने या आपने वीडियो कैमरा लगाया है, तो आप अगर अकेले हो, वहां पे खड़े हो, तो जूम बताओ ये कैसे करोगे अगर मान लो यहाँ डीएसएलआर लगा होता या वीडियो कैमरा लगा होता। लेकिन आपके पास बेंचमार्क का फोर के पीटीजी कैमरा है, कुछ नहीं करना है, प्रीसेट आप पहले दबाओ, बना लो, और जैसे ही आप वन प्रेस करेंगे, वन, देखो कैमरा ऑटोमेटिक अपने पे सेट हो गया। अब अब आप माइक लगाओ और ऑनलाइन क्लास पढ़ाना शुरू कर दो। क्वालिटी आप देख रहे हैं, बहुत अच्छी क्वालिटी है। अब आप इसको चाहे जूम पे लाइव करें, चाहे यूट्यूब पे लाइव करें, चाहे अपने एप्लीकेशन पे लाइव करें। ये मॉनिटर जो देख रहे हैं ये बेंचमार्क का है, व्हाइट कलर में, जो आपके स्टूडियो में लगता है। ऐसे दो मॉनिटर आपके स्टूडियो में लगते हैं। अच्छा, दोनों मॉनिटर ना अलग अलग चलते हैं। जैसे मान लो इस पे आपने गूगल ओपन कर लिया, ठीक है सचिन भाई आप वहीं रहो, उसी पे रहो। तो यहाँ पे आप कुछ और भी ओपन कर सकते हो जो आपको चाहिए अपने हिसाब से। ये अलग विंडो चल रही है और ये अलग विंडो चल रही है। यहाँ से क्लोज कर देंगे इसको, मैं चाहूं तो इधर मूव कर लूं, मैं चाहूं तो इधर मूव कर लूं। तो दो मॉनिटर आपको इसीलिए दिया जाता है कि एक में आप चेक पर कर पाओ आपकी वीडियो कैसी है, आपकी ऑडियो कैसी है, और दूसरे में आप यूट्यूब का कमेंट ओपन कर लो, आप कोई पीपीटी ओपन कर लो, ठीक है। बाकी जब आप यहाँ आएंगे तो आपको पोडियम भी मिलेगा, पोडियम भी एक्सपीरियंस कर सकते हैं। और यहाँ पे पैंसठ, पचहत्तर, ये देखो 86 इंच और 55 इंच, 55, पैंसठ, पचहत्तर, छियासी, सारे साइजेस के आपको Digital Board देखने को मिलेंगे। अभी एलजी का लगा है, व्यू सोनिक भी लग जाएगा, यहाँ बैंक्यू भी लग जाएगा, ठीक है, सारे ब्रांड लग जाएंगे। तो आप एक साथ आके सारे ब्रांड देख सकते हैं। लोकल ब्रांड छोड़ के बाकी सारा ब्रांड हम लगाएंगे। ट्रॉली आपको देखने को मिल जाएगा कि ट्रॉली पे पैनल कैसे माउंट होता है। मान लो आपके पास वॉल नहीं है, ग्लास है, तो कैसे मैनेज कर सकते हैं आप। Thank you.